आश्विन मास क्रिश्व पक्ष ब्रिहस्पतवार दितिया तिथी सुवह नौ बजे तक लगी रहेगी तत्पस चात्रितिया तिथी प्रारंभ हो जाएगी चंद्रमा आश्विनी नक्षत्र में पूरे दिन चलते रहेंगे अश्विनी नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी केतु हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, चंचल, मजबूत शरीर वाले, अत्याधिक बुद्धिमान, नम्रसोभाव वाले, सेवा भावी, सबके प्रीर, धनवान तथा भागिशाली होते हैं ऐसे जातक इस्वरभक्त बुद्धिमत्त पुन कारियों में प्रसिद्धी पाने वाले, आभूशन एवं रतनों के प्रेमी, मगर जमीन जायदाल संबंधी मामलों में चिंता ग्रस्त रहने वाले, नित्रित प्रधान कारियों में रुची रखने वाले और प्रभमण सील म मानसिक्ता के होते हैं, जदी सहयोगी लगन रहा मंगल और केतु की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे, चंद्रमा आज पूरे दिन मेश रासी में ही चलते रहेंगे, जिसके राश स्वामी मंगल दे वह हैं, आज के चंद्रमा पर ब्रिहस्पती और सुक्र क मंगल की चतुर्फ दिरिष्टी पड़ गही है, जिससे आत्मिश्वास में विद्धी होगी, अपेक्षित मात्रा में सहयोगी प्राप्ती होगी, और मन मुताबिक काम होते रहेंगे, मानसिक रूख से अन्य दिनों की अपेक्षा ज्यादा उर्जावान महसूस करेंगे, बड़े बुजुर्गों और अधिकारियों की सकारात्मक रेणा मिलती रहेगी, मगर यदा कदा मन में नकारात्मक विचारों का उश्णा भी संभावित है, साथ ही यात्रा प्रदान मानसिकता बनी रहेगी. मेश रासि के जात्कों पर ही चंद्रमा केतु के नक्षत्र में कायम है, मानसिक ब्यगरता हर काम करने के प्रती जल्दवाजी और सभाव में उगरता संभावित है, मगर मंगल ब्रिहस्पती और सुक्र के सायोग से रचनात्मक रिया सिर्था बनी रहेगी. भावनात्मक लगाव विक्सित होगा और उर्जावान बने रहेगे, कारे छेत की निरंतरता बरकरार रहेगी, नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव विक्सित करने में मदद मिलेगी और आखिक लाव के नए अवसर सामने आएंगे. विवाई क्रस्ताव सफल रहेंगे और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, विद्याथियों को सैक्षडी कारियों में सफलता मिल सकती है, अपने प्रयास जारी रखें और परिस्थितियों के अनुसार भैरे बनाई रखें. ब्रिस्थ राशिके जात्कों के लिए स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए, आज केतु का नक्षतर होने से हर काम करने के प्रतिया नावसक जल्दवाजी, ब्यगरता और धन खर्च की स्थिति संभावित है, हाला कि आपकी कारियोजनाएं पूरुवत चलती आथिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा, मगन मिरने लेने की चमता प्रभावित होगी और नीजी सुख संसाधनों पर खर्च की स्थिति भी बनती है, बिद्यातियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, पारिवारिक सामने आएंगे और उसको आप सरलता से संपन्न भी कर सकते हैं, सफलता हर छेतर में हासिल होगी, जिस से आत्मिश्वास और पारिवारिक प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी और प्रेरना सकारात्मक रूप से मिलती रहेगी, आर्थिक लाव की स्थिति मन मुताबिक बनी र करक राशिके जात्कों के व्यावसाय संबंधी मामलों में पूरी तरह से सफलता का संकेत मिलता है, बहुत दिक शमता का विकास होगा और नेत्वित करने का मौका मिलेगा, आपकी कारियों जिनाएं मन मुताबिक ढंक से पूरी होंगी, मकर संबंधित मामलों में भाग दौ की चिंता मन में लगी रहेगी, विद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा, परिश्रम के अनसार फल की प्राप्ति होगी, साथ ही स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें सिंग राशिक एजात्कों के लिए नीजी सम्मध्धों में सुधार और भावनादमा क्रिया शीलता बनी रहेगी, कारेच छेत्र में आ रही दुकावटें खत्म होंगी और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी, आत्म दिश्रास और सक्रियता में सुधार होगा और कारी वजनाओं में गती आएगी, सासन सर्ताव अधिकारियों का सही योग बना हुआ है, आर्थिक लाव की इस्थिति मन मुताफिक बनी रहेगी और भावना में बिद्धी होगी, विद्ध्यात्यों को अध्यान अध्यापन के लिए मेहनत करने पड़ेगी, अभ्यास जारी र रहेगा काड़े छत की निरंतरता बनी रहेगी, व्यावसाइक मामनों को सुधरिड करने में सही योग मिलेगा, मगर नई कार्योजनाओं के लिए आपी सक्रियता मानसी कस्तर पर प्रभावित रहेगी, चंद्रमा केदू के नक्षतर में आठमे भाव में बैठे हैं, मन के नकारात्मक विचारों से परहेज करें, साथ तक प्रयास जारी रखें, सफल रहेंगे, आठिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा, छोटी यात्राएं संभावित हैं, मगर संतान संबंदी चिंता बढ़ सकती है, विध्यातियों को अध्यान अध्यापन में सही योग सवास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें, और वाहन सावधानी से चलाएं चंद्रमा के केत्व के नक्षत्र में होने से कुछ कामों में नकारात्मक विचार पहल करेंगे और रुकावट की संभावना भी बनती है, मगर अभिकारियों का सही योग मिलता रहेगा, साजेदारी के कामों में सावधानी बरकरार रखें, कारेशेल की गती प्रवावित ह बिध्यातियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा, धेन अध्यापन में सफलता मिल सकती है, पारिवारिक सही योग बना रहेगा और सुख सभावध में बिध्धी होगी बिष्चिक रासि के जात्कों के लिए शारिरिक स्वास्त, कारियोजनाई और मानसिक उर्जास्तर प्रभावित हो सकता है, चंदर्मा केतु के नक्षदर में आपकी रासि से छठों चल रहे हैं, नई कारियोजनाओं के प्रतीद रिठिच्छा सकती और आद्मिश्वास के प्रभावित होने का संकेत भी मिलता है, हलाकि शासन सत्तावा अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा और कारेच्छत की निरंतरता बनी रहेगी, ब्यावसाई की स्थिरता महसूस होगी और रूके हुए काम संपन हो सकते हैं, आर्ठिक लाव की स्थिति सामान रहेगी, नध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी और स्वास संबंद्री आवस्थक सावधानी बनाए रखे हैं, धनुराशी वाले जातक शारिरिक और मानसिक अस्तर पर प्रभावित रहेंगे, अनावस्थक जगरता हर काम करने के प्रती जल्दबाजी और आत्मिश्वास में कमी सं संबावित है, हाला कि अधूरे काम पूरे होंगे, नई कारियोजनाओं को लागू करने में सफल रहेंगे और आर्थिक लाव के इस्थिति मन मुतादिक बनी रहेगी, शार्षन सत्ताव अधिकारियों का सहीयोग भी वरकरार रहेगा, विद्याथियों के लिए आज का दि चाओं में सफल होने का संकेत मिलता है, मगर स्वास संबन्धी आवस्यक सावधानी बनाए रखें, नसों और हड़ी से संबन्धित समस्याएं संभावित हैं मकर राशी वाले जातकों के लिए कारेच शेतर से संबन्धित मामले चलते रहेंगे और नीजी मामलों के संदर्व में आर्थिक निवेश की सोच विक्सित होगी, हलाकि कार रियोजनाओं में सार्थक प्रयास जारी रहेगा, मगर पारिवारिक सुक संतुष्टी और सुख मधानी रखनी चाहिए, विध्याखियों के लिए आज का दिन सहियोगी रहेगा, अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा कुम्ब राश्य वाले जात्कों के लिए आज का दिन पराक्रम बढ़ाने वाला होगा मगर तर्क वितर्क करने की मनोभित्ती भी बनी रहेगी मन का अंतरदंद आपकी कारे छमता और आत्मिश्वास को प्रभावित कर सकता है हाला कि कारे छेत की नीरंतरता बनी रहेगी और आत्रिक लाव मन मुतादिक मिलता रहेगा बड़े बुजुर्गों का सहयोग और उनकी पेरणा लावदायक सिंद होगी चंद्रमा के केतु के नक्षत्र में होने से मन अग्यात भैसे ग्रस्त रहेगा अनावस्क बाद वीबाद से दूर रहें विध्यात्यों के लिए आज का दिन महनत वाला होगा सकारात्मा प्रयास जारी रखें और वाइवाहिक प्रस्ताव सफल रहेंगे मीन राशी वाले जात्कों के लिए वाणी में व्यग्रता और आर्थिक पक्ष की चिंता स्वाभाविक रूप से बनी रहेगी हाला कि हर कामों में द्रिठ विश्वास की भावना जागरित होगी और बौधिक छमता का विकास होगा कारी और जिनाव की निरंतरता बनी रहेगी और राथिक लाफ सामाने रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे मगर महतुपूर्ण और ठोस निरने सोच समझ कर सावधानी से लेने चाहिए कारे छेति के प्रती पहल और आत्मिश्वास बनाए रखें बिद्यातियों को सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत करने पड़ेगी साथ ही साथ स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवायद